सोलन में आम आदमी पार्टी में प्रेस वार्ता आयोजित कर कसौली गोलीकांड के मामले में चुप्पी साधने के लिए स्थानीय विधायक व सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री डॉक्टर राजीव सैजल का इस्तीफा मांगा है। पार्टी ने आरोप लगाया कि सरकार ने एक तरफा कार्यवाही करते हुए एसपी को सस्पेंड किया, लेकिन उस समय मौके पर मौजूद एसडीएम को आईएएस लॉबी ने बचा लिया। गोलीकांड मामले में सरकार की ओर से गठित डिविजनल कमिश्नर रिपोर्ट को नकार दिया गया और इस पर हाईकोर्ट के रिटायर्ड जज से जाँच करवाने की भी मांग की है। आम आदमी पार्टी के प्रदेश कोऑर्डिनेशन कमेटी सदस्य सुरजीत ठाकुर, जिला एससी एसटी सेल के अध्यक्ष राजीव कोंडल व आरटीआई सेल के अध्यक्ष पवन ठाकुर ने सोलन में आयोजित पत्रकार वार्ता में कहा कि कसौली का नाम गोलीकांड के कारण पूरे देश में बदनाम हो रहा है, लेकिन स्थानीय विधायक व मंत्री डॉक्टर राजीव सैजल इस पर चुप्पी साधे हुए हैं। साथ ही आपके नेताओं ने बताया कि 22 अप्रैल को सोलन अस्पताल में महिला कर्मचारी से छेड़छाड़ का मामला भी दबाया जा रहा है, जबकि अस्पताल के पास इस मामले की सीसीटीवी फुटेज भी है। इस मामले की निष्पक्ष जाँच होनी चाहिए। आरटीआई सेल के अध्यक्ष पवन ठाकुर ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि प्रदेश के साथ जिला सोलन में महिलाओं के साथ उत्पीड़न के मामले बढ़ते जा रहे हैं, जिसका उदाहरण सोलन अस्पताल में महिला कर्मचारियों से छेड़छाड़ का मामला भी दबाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि कसौली गोलीकांड से पहले क्षेत्र में धारा 144 क्यों नहीं लगाई गई और हथियार क्यों नहीं लिए गए। उन्होंने कहा कि गोलीकांड में शहीद हुई शैलबाला की तरह गुलाब सिंह को भी हिमाचल गौरव से सम्मानित सम्मानित किया जाए। उनकी बड़ी बेटी को सरकारी नौकरी और छोटी बेटी की पढ़ाई का पूरा खर्चा सरकार उठाए। साथ ही ये भी मांग की गई कि कंडा स्कूल का नामकरण शहीद गुलाब सिंह के नाम पर किया जाए। यदि सरकार खर्च नहीं उठा सकती तो वो अपने स्तर पर खर्च उठाने को तैयार हैं।
आम आदमी पार्टी मांग करती है कि शहीद गुलाब सिंह जी को भी वही उसी तरह का दर्जा दिया जाए जैसे शहीद शैलबाला जी को दिया गया है। हिमाचल गौरव उनको दिया जाए और कंडा सीनियर सेकेंडरी स्कूल का नाम उनके नाम पर रखा जाए और उनकी बेटी को जल्द नौकरी दी जाए और छोटी बेटी की शिक्षा का खर्च उठाया जाए। आम आदमी पार्टी ने हिमाचल प्रदेश विशेषकर सोलन में महिलाओं के ऊपर जो जो आपराधिक मामले जो बढ़ गए हैं उसके ऊपर भी कड़े शब्दों में निंदा करती है। अभी हाल ही में जोनल हॉस्पिटल में एक कर्मचारी के ऊपर आधी रात उसके साथ मोलेस्टेशन हुई है, छेड़छाड़ हुई है, लेकिन विभाग इस मामले में कार्रवाई करने की जगह इस मामले की को दबाने में लगा हुआ है। हम स्थानीय प्रशासन से मांग करते हैं कि महिलाओं की सुरक्षा के लिए उचित प्रबंध किए जाए। कसौली के स्थानीय विधायक ने आज तक कसौली में अवैध निर्माण 118 के वायलेशन और इस तरह के जो भू माफिया वहां पर अपनी पांव पसार कर खड़ा हो गया है, आज तक इस बारे में कोई ना उन्होंने विधानसभा में इसके बारे में चर्चा की, ना ही उन्होंने कभी पुलिस, पुलिस में कंप्लेंट की, ना ही कोई धरना प्रदर्शन किया। उनकी जो कार्य प्रणाली है वो संदेह के दायरे में है। हम आम आदमी पार्टी मुख्यमंत्री जी से मांग करती है उन्हें मंत्रिमंडल से बाहर करें।
सोलन से अमरप्रीत पुंज।
You are watching News India Live TV. Subscribe our channel for latest news and updates and don't forget to press bell icon for latest notifications.